IPL 2024 final किन टीम्स के बीच में होगा ये क्लियर हो गया है। Rajasthan Royals सनराइजर्स हैदराबाद का सेकंड क्वालिफायर। जो एक्सपेक्ट किया था कि भैया राजस्थान के जो स्पिनर्स है वो कमाल कर देंगे, ऐसा कुछ हुआ नहीं। चहल अश्विन दोनों खाली हाथ गए और उसके चक्कर में राजस्थान का पत्ता कट गया। अब फाइनल होगा दो सबसे बेहतरीन टीम्स जिसको आप पूरे सीजन एंजॉय कर रहे थे कि इतने रन्स बना रही है ये टीम, KKR के बैटर्स ऐसे हैं, आते हैं शुरू हो जाते हैं, अब भैया हाईएस्ट स्कोर बनाते हैं। सनराइजर्स हैदराबाद सेम टीम, बहुत खुश हैं आरसीबी के फैंस इसके बीच में कि Rajasthan Royals जिनके चक्कर में हमारी <laughs> टीम हारी। दीपक से ही शुरू करूंगी मैं, दीपक बड़े खुश थे और हमने टोका कि नहीं नहीं नहीं, अगर सीएसके के फैंस ऐसा कर रहे हैं तो क्या आप भी ऐसे करोगे?
दीपक ही खुश हो गया
नहीं वो ठीक बात है, वो I think एक मूवी का डायलॉग भी है ना कि जब आप दूसरे की बर्बादी में अपनी खुशी ढूंढने लगे हुए हैं, पर अंत तो, तो है तो आदमी ह्यूमन के एक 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 इविल तो हम सब में होता है ना, तो ठीक है, तो मज़ा आया कि कम से कम चलो हमारा बदला चुकता हो गया। और अब मैं बहुत स्पष्ट रूप से KKR के साथ हूँ, क्योंकि 2016 का जो हमारा घाव था वो हमें निपटाना है।
इधर सीएसके की सुप्रिया आओ ना, आगे आओ, क्योंकि ये सीएसके की फैन है, इनको पहले ही दुख हो गया था कि भैया आरसीबी ने गलत किया, अब आरसीबी का बदला नहीं खुश
हाँ। मुझे बस इतना दुख है कि सीएसके नहीं पहुंची फाइनल में, अब कोई भी जीते क्या ही फ़र्क पड़ता है।
ऐसा क्यों? मतलब सनराइजर्स, KKR, Pat Cummins,
ठीक है ना, जिसको जीतना था फाइनल में पहुंचना था वो तो नहीं पहुंची ना, तो आप जो भी जीते उससे क्या ही फ़र्क पड़ता है। मतलब हाँ, लेकिन ऐसा ना हो मैं ऐसा बोल रही हूँ उसके बाद उसके फैंस आके नीचे कमेंट बॉक्स में बोले देखा हमारी टीम को ऐसा बोल रही है, अपनी टीम फाइनल में नहीं पहुंची तो। बट ठीक है, जो भी जीते।
ऐसे वो पांच ट्रॉफी गिनवा देना ना उनको।
हाँ, और सेवन नंबर।
जैसे हाँ।
<laughs>
<laughs> लेकिन इन पांच ट्रॉफीज के बीच में बहुत बहुत ट्रोलिंग कर रहे हैं भैया सीएसके के फॉर्मर क्रिएटर्स भी आ के आरसीबी के। लेकिन अभी करंट वापस आते हैं, Sunrisers Hyderabad, Kolkata Knight Riders, who you supporting?
मैं क्यों सपोर्ट करूंगा किसी को?
क्यों यार?
जरूरी है क्या सपोर्ट करना?
अच्छा ये, अच्छा एक सेकंड, सूरज ने और मैंने आईपीएल फाइनल कवर किया था, पूरा ही आईपीएल किया था, हम काफी जगह गए थे। तो जब 19 नवंबर हुआ, हाँ सॉरी वर्ल्ड कप, तो जब 19 नवंबर का वो दिन था तो मैं और सूरज आ रहे थे और सूरज की आंखों में आंसू थे।
वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप, अरे भाई झूठ है ये, रोज खुद रही थी, कहाँ गया जीत ने रिजाइन कर दिया बताता, रो ये रही थी, ठीक है। आप प्रशांत था ना अपने साथ, रो तुम रही थी। खैर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता जीत हार से, कोई भी जीते कोई भी हारे, क्यों ठीक है, गेम है, कवर करेंगे। आखिरी गेम बचा हुआ, मुझे इस बात की खुशी है कि सीजन डेढ़ महीने का ख़त्म हो रहा है।
मैं, मैं बस इतना जानना चाहती हूँ सूरज कि Pat Cummins और दूसरी side to be head coach of Indian cricket team Gautam Gambhir.
मैं दोनों को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं क्यों करूँ? मतलब ये क्या प्रेशर है कि आपको सपोर्ट करना ही है? भाई मैं नहीं कर रहा, मैं निष्पक्ष रह के मैच कवर करूँगा, बैठ के अपना काम करूँगा।
लेकिन किसके चांस ज़्यादा लग रहा है अगर आपसे ये पूछा जाए?
हाँ ये सही सवाल है, चांस किसके ज़्यादा लग रहे हैं? तो चांस जिस तरीके से जैसा चेपॉक का इतिहास रहा है, जैसा आज सेकंड इनिंग में पिच खेली है, तो भाई साहब कोलकाता क्लियर विनर लग रही है मुझे अभी से।
तीन क्वालिटी स्पिनर्स उनके पास, सुयश शर्मा, सुनील नरेन और वरुण चक्रवर्ती, और तीनों तीन तरह के हैं, तीन अलग अलग तरह के, आप किसी एक को देख के दूसरे को पिक नहीं कर सकते। तो KKR मुझे लग रहा है सॉलिड चांस है। अब ये ना हो कि जिस तरीके से आज साइंटिस्ट अन्ना और चहल ने किया है वैसी बॉलिंग अगर कर गए उनके स्पिनर्स तो गड़बड़ हो जाएगी।
अश्विन से स्पेशली बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, होम ग्राउंड था, बहुत बातें हुई थी अश्विन और संजू बेसिकली दोनों से ही थी, लेकिन KKR फुल सपोर्ट,
पूरा सपोर्ट है KKR को, और Gautam Gambhir के आने के बाद KKR कुछ अलग ही लग रही है।
इसका फैक्ट चेक होगा कि नहीं?
हाँ, फैक्ट चेक तो अब होगा ना 26 मई को। तो यही है कि मुझे तो लग रहा है पूरी तरीके से कि KKR इस बार जीतेगी। और जैसे ये बता रहे थे कि तीन स्पिनर हैं वो भी है, और दूसरी चीज़ कि सुनील नारायण जिस तरह से ओपन कर रहे हैं और वो एक अलग ही सपोर्ट दे रहे हैं टीम को। और फिर या चिन चिन्ना स्वामी में है ना फाइनल, ना चेपॉक में, सॉरी चेपॉक में फाइनल मुश्किल होगी, लेकिन फिर भी मुझे उम्मीद है कि सुनील नारायण।
वो थोड़ा मुश्किल होगा, यहाँ पे आप टांग हटा के छक्के नहीं मार सकते, थोड़ा देखना पड़ेगा। हाँ, चिन्ना स्वामी नीचे पाओ तो यहाँ बैटिंग के लिए थोड़ी मुश्किल होगी।
और दूसरी बात मिशेल स्टार्क भी है, उसको भी हमें नहीं भूलना चाहिए। उधर Travis Head और Pat Cummins हम लोग गिना रहे हैं, लेकिन मिशेल स्टार्क भी है, तो मुझे लग रहा है कि ये KKR ही जीतेगी।
यार SRH को हम इतना कम क्यों समझ रहे हैं? ठीक है, मतलब हाँ
कम कोई नहीं समझ रहा है, कम कोई नहीं, यहाँ है
मैं नहीं समझ रहा हूँ,
अंडर स्टेटमेंट।
ना। <laughs>
हाँ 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 हाँ
मैं नहीं समझ रहा हूँ। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि दद्दा जैसे KKR के बॉलर्स की बात कर रहे थे तो उनकी बैटिंग बहुत अच्छी है, और मैं तो ये देखना चाहूँगा कि because भाई अपन इंडिया में है, इंडिया में आईपीएल हो रहा है, तो अभिषेक शर्मा जैसा खिलाड़ी अगर उस दिन परफॉर्म करता है और SRH जीतती है, उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। मतलब मैं तो ये देखना चाहता हूँ, सीधी सी बात। और और दद्दा दद्दा का दुख ये है कि आ, अपन RCB को हरा दिया आपने और आप खुद बाहर हो गए, तो RR का तो जीतना चाहिए था।
कविता मैं नहीं नहीं, ऐसा कोई दुख नहीं है।
नहीं नहीं, मैं वैसे बता रहा हूँ RCB के फैंस जैसे दीपक बहुत खुश हो रहा था।
दीपक से हमें मत जोड़िए, हमें गेम है, जो उस दिन अच्छा करेगा वो जीतेगा, वो हारेगा। आप उनसे हार गए, आपका खेल वहीं ख़त्म हो गया, आप अपने घर जाइए। मैं अम्बती रायडू नहीं हूँ, ना मैं दीपक चाहर हूँ, ना मैं मतीशा पतिराना हूँ। एक एक नाम मैंने नोट करा हुआ है।
दीपक चा, आ, वो नहीं, मुंबई, मुंबई के जो फास्ट तुषार देशपांडे।
पतिराना नहीं, तीक्षणा था, हाँ, तुषार देश पांडे नहीं हूँ मैं। हाँ देख, क्रिकेट गेम अगर आपको गेम नहीं जोड़ पा रहा है तो आपको इस दुनिया की कोई ताकत जोड़ नहीं सकती है। Games are made to be you know to get people together.
तो बाइंड
आप एक साथ आते हैं, आप सेलिब्रेट करते हैं जीत हार, लेकिन अगर कोई और टीम की जीत सिर्फ आप इसलिए सेलिब्रेट करें क्योंकि उस उस टीम से आपकी टीम हार गई थी, तो भाई ये शर्मनाक है। आप जेंटलमैन तो हटा दिए, स्पोर्ट्समैन की जो स्पिरिट होती है ना उसके अगेंस्ट जा रहे हैं। तो मेरा बिल्कुल नहीं, राजस्थान हारी, मुझे इस बात का दुख है क्योंकि जिस तरीके का उनका कैंपेन गया था, बड़े हाई नोट पे शुरू किया, फिर बीच में थोड़ा सा डिम हुआ, लेकिन उसके बाद आरसीबी को जिस तरीके से हराया, एक चांस उनको मिला, वो डिज़र्व करते थे आज। लेकिन यही समस्या है कि आपके जो दो प्राइम स्पिनर थे वो अगर चेपॉक में नहीं चले तो आपको हारना ही हारना था। और फिर ध्रुव जुरेल ने बहुत बढ़िया फाइट बैक किया। कोई साथ दिया नहीं उस बंदे का, अगर कोई भी साथ में खड़ा हो जाता तो शायद मैच निकल जाता था, क्योंकि उसने तीस तीस गेंदें भी ऑलमोस्ट तीस ही गेंदें खेली, साठ रन के आसपास रन बनाए। तो आ, आपने जो है उसका किसी ने साथ नहीं दिया, मैच निकल जाता। और ठीक है यार, राजस्थान ने हमको हराया था, हमने चेन्नई को हराया था, चेन्नई वालों के दिल से निकल ही नहीं रही वो हार, अभी तक वो रोना कर रहे हैं। पांच ट्रॉफी रखे हो, महेंद्र सिंह धोनी रखे हो, फिर भी अगर तुम एक ख़त्म टीम के पीछे अपनी एनर्जी लगा रहे हो, एक बार वीडियो डाल रहा है, फिर स्टेटस डाल रहा है अंबाती रायडू, फिर ट्वीट कर रहा है एक्स पे आके कि नहीं नहीं मुझे तो, तो देखो पहले उसने पोस्ट की, फिर उसमें कमेंट ऑफ रखे कि आरसीबी के फैंस आके गाली देंगे, पता था, पता है तुझे। फिर स्टार स्पोर्ट्स ने उसका एक वीडियो डाला, आरसीबी फैन वहाँ पहुँच के वहाँ गालियाँ पड़ी। तो जब वहाँ उसको गालियाँ पड़ी तो एक्स पे आके पोस्ट कर रहा है कि भाई मुझे फैंस से समस्या नहीं, my heart goes with the fans. भाई तू ट्रिगर किसको करा, विराट कोहली को ट्रिगर नहीं कर रहा ना तू, विराट कोहली तो आ नहीं रहा तेरे पास, तू ट्रिगर कर रहा है उन दस से बारह पंद्रह सोलह साल के बच्चों को जिन्होंने रिसेंटली क्रिकेट देखना शुरू किया, जो विराट कोहली के फ़ैन हैं, जो पागल हैं, जिनको ये तमीज़ नहीं कि एक्स पे अगर आप किसी को गाली दोगे तो आप पे मुकदमा हो सकता है। वो बस इस जोश में है कि तू कोहली को ट्रोल करा तो हम तुझे जवाब देंगे। उन बच्चों से तो पंगे कर रहा है, उसके बाद तो कहता है कि हमारे पास पांच ट्रॉफीज है, हमारे पास, भाई कुछ नहीं है तेरे पास। सबसे बड़ी चीज़ ना तेरे पास करेक्टर ही नहीं है, ख़त्म आदमी है तू।
अच्छा, ये फ़ैन का जो मैं देख रहा हूँ दद्दा कि आरसीबी और सीएसके ये दोनों की जीत हार पे ही ये सब बहुत ज़्यादा हो रहा है। अभी ये देखिएगा फाइनल होगा तो इसमें अगर KKR या SRH में कोई भी जीतेगा कोई भी हारेगा, लेकिन इस तरह का गुत्थम गुत्था नहीं देखने को मिलेगा।
नहीं, नंगा नाच नहीं होगा।
और आज भी आप देखिए नहीं हो रहा है।
ये किसी और टीम में नहीं होता, ये इन दो टीम, मुंबई का भी आपको थोड़ा दिखेगा, लेकिन हाँ, क्योंकि यही बड़ी टीम्स है ना, इनके पास विराट है, रोहित है, धोनी है, इंडियन टीम के जो इंडियन क्रिकेट के जो सबसे बड़े स्टार्स है वो लोग हैं, इस वजह से ये ज़्यादा होता है।
हाँ, बस यही दो टीम का बहुत ज़्यादा है। हाँ, तीसरे नंबर पे मुंबई रख सकते हैं। हाँ, इंडिया तो इस समय हाँ।
सूरज का बस चले तो मतलब जो चीज़ हो रही है ऑफ ग्राउंड सीएसके के प्लेयर्स के द्वारा, वो अभी जाए फेयर प्ले वालों को बोले कि इनके नंबर काटो।
नहीं नहीं कुछ ना करो भाई, आप अपना चरित्र खुद दिखाते हैं। आप देखिए गेम जो होता है, जो स्पोर्ट्स होते हैं, वो इसलिए नहीं होते कि आपका करेक्टर बिल्ड करेंगे, वो आपका करेक्टर दिखाते हैं। हार में आप कैसे रिएक्ट करते हो ये बहुत कुछ दिखाता है। महेंद्र सिंह धोनी, आप वीडियो देखोगे तो उनके जो बैट्समैन हैं जो लास्ट खेल रहे थे आरसीबी के अगेंस्ट, वो भी अभी थर्टी यार्ड पार नहीं कर पाए थे कि धोनी वापस चले गए। भाई बीच में खबर चली ना कि बहुत देर तक वेट किया, भाई तेरे बैट्समैन जो वहाँ खेल रहे थे वो अभी वापस नहीं आ पाए थे, तू वापस चला गया, फ्रस्ट्रेट हो गया। विराट कोहली तुझे खोजते हुए ड्रेसिंग रूम तक गया, उसके लिए उस जीत से बड़ी थी कि मुझे माही भाई से मिलना है, क्योंकि फिर पता नहीं मैं ग्राउंड पे माही भाई से मिल पाऊंगा या नहीं। ये भावना माही भाई के अंदर होनी चाहिए थी ना कि भाई वो जीते हैं, ठीक है, वो एकदम मरी टीम है, ख़त्म है, मैं मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ख़त्म टीम है, कभी कुछ नहीं जीती, लेकिन उस टीम ने जो परसों से ये बनाया जा रहा है कि एक जीत, वो एक जीत का सेलिब्रेशन नहीं था, वो लगातार सातवीं जीत का सेलिब्रेशन था। जब सबने मरा मान लिया, वहाँ से वो टीम उठी, प्ले ऑफ तक क्वालिफाई करी, वो सेलिब्रेशन उस एक जीत का नहीं था, उस सिलसिले का था जो चलता आ रहा था सात मैचेस से। आपने उसे, मैंने अपने किसी वीडियो में देखा, हमारे एक प्रोड्यूसर साहब हैं उदय जी, वो कह रहे थे एक जीत इतनी, भाई एक जीत का सेलिब्रेशन नहीं था वो, वो सेलिब्रेशन उस निरंतरता का था जिसके दम पर हम प्लेऑफ में पहुंचे। और आप इतनी अच्छी शुरुआत, चेपॉक का आपका प्लस पॉइंट, आपके पीछे मेंटोर धोनी बैठा हुआ विकेट के पीछे से गेम बदल दे रहा है, आपका कैप्टन ऋतुराज इतनी अच्छी बैटिंग कर रहा है, इतने सारे आपका बीस्ट शिवम दुबे, आपका मतीशा पतिराना, आपका महेश तीक्षणा, आपकी इतनी बढ़िया टीम को हरा कर हम आगे गए। इससे ज़्यादा खुशी इस बात की थी कि जब हमको सबने मरा मान लिया, वहाँ से हम उठे, लगातार सात मैच जीते, तो एक मैच का सेलिब्रेशन नहीं था। और उसमें आपने दिखा दिया कि आप क्या हैं, आपका क्या करेक्टर है, आपके बड़े कूल कहे जाते हैं, सब कुछ कहे जाते हैं, लेकिन आप के अंदर इतना धैर्य नहीं कि आप दो मिनट इंतजार कर सकेंगे। जो टीम लगातार सात मैच जीत के किसी तरह से क्वालिफाई करी, वो आपसे हाथ मिलाने, उसका कैप्टन, फॉर्मर कैप्टन, इतना बड़ा लेजेंड विराट कोहली की जरूरत नहीं थी जाने की, वो भी बाद में हो सक, बाद में खबर आती होटल में मिल लिया, लेकिन नहीं, वो ड्रेसिंग रूम तक आपको खोजता हुआ आया। तो इसके मतलब वो सिर्फ कहता नहीं माही भाई, आप देखोगे किसी भी इंटरव्यू में, किसी बातचीत में, जितने प्यार से वो आदमी नाम लेता है महेंद्र सिंह धोनी का, मुझे वो नहीं दिखा, वो रिस्पेक्ट मुझे उस दिन नहीं दिखी। तो ये एक जो शुरुआत हुई थी वो अब सोशल मीडिया पे खुलकर आ रही कि यार से जो भी सीएसके के प्लेयर्स हैं, जो भी उनके फैंस हैं, उनका कैसा चरित्र है, वो कैसे लोग हैं, गिरे हुए लोगों की बात नहीं करनी।
ठीक है, चलिए आपका रैंट हो गया आरसीबी का, मतलब ठीक है,
तो मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि किस बात के कैप्टन कूल?
कोई भी कैप्टन हो ना हो,
ये रैंट ये रैंट लंबा चलेगा और ये चलता ही रहेगा आरसीबी वर्सेस सीएसके का। मेरा सवाल यहाँ पे ये है क्योंकि KKR वर्सेस एसआरएच अब हो रहा है, Pat Cummins, I guess India के लोग उनको सबसे ज़्यादा नफरत करने लगे हैं वर्ल्ड कप में उन्होंने जो किया था, और जब आईपीएल में आए तो बहुत सारे पैसे कमा लिए, उसके बाद लगा था कि धोनी भाई हरा देंगे सीएसके के, सीएसके की टीम हरा देगी एसआरएच को, सीएसके एसआरएच फाइनल होगा, वहाँ पे कुछ हो जाएगा, मतलब Pat Cummins को अब नहीं जीतने देंगे, लेकिन Pat Cummins फिर भी फाइनल तक पहुंच गए। अब मेरे हिसाब से ऐसा लगता है कि Pat Cummins versus Gautam Gambhir, अब इस तरीके से इसको ज़्यादा देखा जा रहा है।
और ट्रेविस हेड भी तो है इधर।
मतलब मैं ट्रेविस हेड, मैं मिचेल स्टार्क या मैं बाकी टीम्स की बात नहीं कर रही हूँ, एक Indian coach, former Indian great versus Pat Cummins.
ठीक है, वो कब का खेल रहा था Gautam Gambhir क्यों घसीट रहा है इसमें?
हाँ तो भैया अब ऐसे तो धोनी की भी बात नहीं करनी चाहिए ना, कायदे से तो फिर धोनी भी नहीं होना चाहिए।
नहीं तो धो, धोनी तो आईपीएल खेल रहा है ना।
धोनी खेलते थे, धोनी ने रिटायरमेंट ले ली
नहीं तो आईपीएल खेल रहा है ना, दद्दा डिस्कस कर रहे हैं वो
यार, ये तो फिर ये तो बड़ी लंबी डिबेट है ना कि KKR को कौन चला रहा है।
अब जैसे अगर दिल्ली कैपिटल का अगर दिल्ली कैपिटल का अगर कोच होता रिकी पॉन्टिंग और अगर वो फाइनल पहुंचती तो ऐसे ही होता, रिकी पॉन्टिंग वर्सेस, है कि नहीं?
हाँ ये एक बहुत बेसिक
वो नहीं होता कि
तुम बढ़िया फैक्ट चेक करते हो,
चीज है। <laughs>
नहीं।
तुमने तुरंत फैक्ट चेक कर दिया इस बात का, जो इस बात में आदमी ने जो यही होता
हाँ होता कि नहीं दद्दा?
ये हमेशा
भाई।
यही होता स्टार का ये
यही होता है। इधर आइए दीपक। हाँ
जिस साल गुजरात जीती थी उस साल नेहरा को बहुत बड़ा क्रेडिट दिया गया था, गुजरात टाइटंस
बिल्कुल।
क्रेडिट दिया
बिल्कुल दिया गया।
गया था,
गया था ना।
हाँ वही।
अरे पूरा बैटर बनाया गया था।
और जब से गुजरात हारने लगी, नेहरा जी मुझे एक दिन डगआउट में नजर नहीं आए, सिर्फ वो फाइनल वाले मैच।
नहीं
हम हारे हुए लोगों में हमें मत मिलाइए।
नहीं, वो, वो नजर में, वो नजर आ रहे होंगे, कैमरामैन को नजर नहीं आ रहे थे। हाँ
ये इस,
नहीं नहीं, वो थे ही नहीं, बीच में ब्रेक लिया था उन्होंने कुछ दिन का,
अच्छा वो थे। अच्छा,
लेकिन जब लौटे थे उसके बाद वो जो ग्राउंड में एक फोटो आई थी शुभमन गिल के साथ, बस वही नजर आई थी।
कुल मिला के KKR जीत रही है।
इसीलिए आरसीबी नहीं जीतती है।
एनीवेज, हम Pat Cummins वर्सेस गौतम पे बात कर रहे थे।
पैट मतलब मैं आ,
ये तो मेरी उम्र से बड़ा सवाल है।
<laughs>
नहीं मैं मतलब Gautam Gambhir की एग्रेसिव अप्रोच से मतलब वो ठीक है आरसीबी के खिलाफ उन्होंने जो भी बोला है ना वो
अरे यार वो चाहते हैं तुम लोग
फिर आरसीबी
इसकी सारी इसकी सारी
जीतो, तुम लोगों के बस की कुछ है ही नहीं।
यार
बातें
आरसीबी फैंस का आरसीबी नहीं जा रहा।
मेरा हाँ मेरा फोकल पॉइंट वैसे शुरू होता है।
मेरी हर होशियारी बस
इसकी सारी बातें सब आरसीबी रुकती हैं आके।
बस बस तो मुझे लगता है कि मैं Gautam Gambhir एक बहुत ज़्यादा बड़ा फिगर है क्योंकि वो आप जो आपको टाइम मिलता है थोड़ा सा ओवरवेलम आप होते हैं जब आप लगातार खेल रहे हैं आप ओवरवेलम हैं। जब आप थोड़ा सा दूर जाते हैं तो आप अच्छे से और चीज़ों को देख पाते हैं। आप फील्ड में नहीं तो आप वो लगातार tick by tick by tick by pressure नहीं कर रहे हैं। आप बैठ करके स्ट्रेटजी बना रहे हैं बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो उनके पास एक ज़्यादा बड़ा एडवांटेज है। और प्लस सबसे बड़ी देखिए KKR के पास रेस्ट करने का टाइम मिला है। SRH लगातार खेलती हुई यहाँ तक आ रही है। दूसरी बात मुझे याद है जब S R H versus R C B हुआ था अगेन सॉरी बट 2016 में तो आरसीबी बहुत जल्दी पहुँच गई थी लेकिन SRH को टाइम लगा था। मतलब उस आरसीबी को आरसीबी जल्दी पहुँच गई थी लेकिन SRH को टाइम लग करके वहाँ पहुँची थी। तो वो कैसे भी हो सकता है कि वो आप टाइम लगे करें दोनों इक्वेशन अलग अलग हो सकती है। लेकिन Gautam Gambhir के पास एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज रहेगा क्योंकि मैनेजमेंट कमेटी में आपके पास थोड़ा ज़्यादा टाइम है मेटिकुलसली प्लान करने का vis vis with Pat Cummins.
उनके दिन में छब्बीस घंटे होते हैं। <laughs> भाई उनके भी दिन में चौबीस घंटे ही होते हैं।
उनके प्रैक्टिस सेशन में नहीं खर्च होते ना।
नहीं मेरा एक सवाल, हाँ हम्म,
क्या होते हैं, खड़े होना होता है आपको नेट्स पे। क्या देखते हो भाई तुम,
लगातार लगातार खेलना और उसके बाद स्ट्रेटेजी को प्लान करना दोनों में अंतर है ना दादा। मतलब आप
क्या अंतर है?
अरे तो वो तो पूरा डिपार्टमेंट हो गया ना, पूरा स्टाफ हो गया ना, कोचिंग स्टाफ, वो पूरा ही हो गया कोचिंग स्टाफ, चंदू जी भी हैं, बाकी लोग भी, अभिषेक नायर भी हैं।
हाँ मतलब वैसे।
एनीवेज, Pat Cummins कहा जा रहा है कि इस समय के सबसे महान क्रिकेटर, अब ठीक है दीपक जी, ठीक, इस सदी के, इस सॉरी इस
This one this one समय के।
समय के।
समय के सबसे महान cricketer Gautam Gambhir next Indian coach, to be to be next Indian coach.
हाँ ऐसी बातें चल रही।
Is this a mini preparation of something?
अरे ऐसा कुछ नहीं होने वाला, वर्ल्ड कप में अलग प्लान होता है। अभी वर्ल्ड कप में आपके राहुल द्रविड़ कोच रहेंगे और आगे आ, आपकी टीम जीतना नहीं चाहती है भाई साहब, भूल जाइए सब बातें मत क्या करिए, आईपीएल पे फोकस करिए, पैसे आ रहे हैं, एंटरटेनमेंट आ रहा है ना, बात खत्म हो गई, आगे नहीं जाते हैं।
आगे भैया हर साल आईसीसी इवेंट्स हैं,
कोई भी कोच आ जाए, जब तक आपका टीम सिलेक्शन इस तरीके का दो कौड़ी का रहेगा आप कुछ नहीं कर पाओगे। हर कोई जैक फ्रेजर मैकगर्क पे इतनी बात हुई, ऑस्ट्रेलिया ने उनको नहीं चुना, कहा गया बड़ी अच्छी बात हो रही है, लेकिन क्यों नहीं चुना, बाद में रिजर्व में बाद में रखा, लेकिन क्यों नहीं चुना?
ले लिया रिजर्व्स में।
क्योंकि उनकी जो ग्यारह है ना, वो जब खेलने उतरते हैं तो उनका एक ही लक्ष्य होता है, जीतना है। हमारे यहाँ तो भाई साहब हमसे ज़्यादा रन ये बना ले जाएगा तो ज़्यादा डील्स तो नहीं ले जाएगा। तो अपने यहाँ जो अभी के एल राहुल जी ने कहा नहीं कहा ये अलग बात है, लेकिन लैंगर का दावा है, राहुल ने कहा हज़ार गुनी पॉलिटिक्स और प्रेशर होता है, तो पॉलिटिक्स है इंडिया में है, इंडियन स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए आप भूल जाइए आपका टीम सिलेक्शन किसी काम का नहीं होता है। आप चार स्पिनर लेके जा रहे हो और जब से आपने सिलेक्ट किए उन चारों में से मुझे लगता है कुलदीप यादव को अगर हटा दें तो कोई ऐसा नहीं जिसका बहुत रिमार्केबल बॉलिंग रहा हो। आपके चहल जो है, चहल चालीस से साठ के बीच में हर हर मैच में रन दे रहे हैं, तो खुले हाथ से रन लुटा रहे हैं। आपने के साइंटिस्ट अन्ना को भी आपने पिछले साल शायद पिछले वर्ल्ड कप में ले गए थे, आउट ऑफ द बॉक्स आप उठा लाते हो किसी भी को भी मद्रास से, उसके बाद क्या करता हो, कुछ नहीं करता।
वो आदमी आईपीएल में विकेट नहीं ले पा रहा, इस बार तो रन भी खूब दे रहा है, दोनों हाथ से लुटा रहा है। तो आपकी जो स्ट्रेंथ थी एक टाइम पे स्पिन, वही ख़त्म होती जा रही है। आपके पास पेसर्स का इतना अच्छा पूल है, आप किसको, आप अर्शदीप को ले जा रहे हो, ऑलमोस्ट ग्यारह की इकॉनमी है भाई साहब उनकी। तो फिर से मैं टीम सिलेक्शन पे शुरू हो जाऊंगा, वर्ल्ड कप की बात नहीं करते।
Change change range चेंज रेंज तो होता रहेगा, लेकिन अभी KKR वर्सेस SRH का फाइनल होगा। हमारे न्यूज़ रूम में अभी कुछ कुछ ही लोग मौजूद
आमी के के आर,
S R H,
हैं और वो लोग
आमी के के आर, के के आर, के के आर, सब तैयार।
S R H.
हाँ, सब सब शांतिपूर्वक तरीके से KKR वर्सेस SRH को वोट दे चुके हैं। आप हमको कमेंट्स में बताइए कि कौन ये फाइनल जीत सकता है। आपको भी ये गौतम वर्सेस पैट लग रहा है क्या, और बाकी सारी चीज़ें कि कौन चलेगा कौन नहीं। और देखते रहिए The Lallantop और Lallantop Sports. शुक्रिया।